ब्रेक के बाद आपका स्वागत और अब बात करते हैं डॉक्टर कॉन्क्लेव की। फर्स्ट इंडिया ने विशेष आयोजन इसलिए किया ताकि आप तक ये जानकारी पहुंच सके कि किस तरीके से कोरोना तेजी से बढ़ रहा है, आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर आप घर पर होम क्वारंटीन हैं तो फिर आपके लिए किन बातों का ध्यान रखना जरूरी। और ऐसा इस बार क्या हो गया कि मृत्यु दर बढ़ रही है, कोरोना के केसेस लगभग अनकंट्रोल हो रहे हैं। हमारे साथ Dr Nitya Vyas जुड़ चुकी हैं जो कि पूर्व एचओडी हैं माइक्रोबायोलॉजिकल विभाग की। नित्या जी, सबसे पहले आपका स्वागत है फर्स्ट इंडिया पर वक्त देने के लिए।
थैंक यू, नमस्कार सबको।
मैम, बड़ी कंफ्यूजन है, खासकर ट्रीटमेंट से ज्यादा कंफ्यूजन है टेस्टिंग को लेकर। क्या कोरोना के जो आरटीपीसीआर टेस्ट हो रहे हैं उसके अलावा भी कोई टेस्ट है जिनके जरिए कंफर्म किया जा सके शुरुआती दौर में कि हाँ ये कोरोना पॉजिटिव है, क्योंकि सिम्टम्स दिख नहीं रहे, आरटीपीसीआर टेस्ट शुरुआत में नेगेटिव आ जाती है, फिर मरीज लापरवाह हो जाता है, बाकियों को संक्रमित कर देता है।
हाँ, ये अगर हम और टेस्ट की बात करें तो एक एचआरसीटी जो टेस्ट आजकल क्लिनिकल डायग्नोसिस के लिए हो रहा है वो भी एक अच्छा ऑल्टरनेटिव है, पर वो हर एक जने को करा नहीं सकते। जिसको जो लोग डायग्नोसिस के लिए आते हैं, जो लोग डायग्नोसिस के लिए आते हैं वो बहुत सारे एसिम्टोमेटिक होते हैं और एसिम्टोमेटिक केसेस को आरटीपीसीआर से ही डायग्नोज किया जा सकता है।
जी।
आरटीपीसीआर जो टेस्ट है वो उसका एक इनहेरेंट प्रॉब्लम है कि वो उसकी सेंसिटिविटी 80 टू 85% रहती है और बहुत ज़्यादा हम ध्यान से करें तो 90 तक हो सकते हैं सेंसिटिविटी उसकी।
जी।
तो विच मीन्स कि अगर 100 जने हमने टेस्ट करे तो 10 तो फिर भी नेगेटिव ही आएंगे।
जी।
ये इस टेस्ट की इनहेरेंट कैरेक्टर है इसलिए ये हमें मानना पड़ेगा।
जी,
कोई भी बायोलॉजिकल टेस्ट जो होता है वो फुल प्रूफ नहीं होता, हर टेस्ट में कुछ ना कुछ लिमिटेशन होती है।
जी,
तो वही आरटीपीसीआर के साथ है।
ठीक है मैम, बाकी चीजें तो हम बाकी डॉक्टर्स से जान चुके हैं क्योंकि सुबह से हम डॉक्टर कॉन्क्लेव करें और बड़े-बड़े डॉक्टर्स के साथ बातचीत करें मैम, लेकिन कुछ बातें आपसे माइक्रोबायोलॉजी या कहें कि वायरस के बारे में जानना चाहेंगे।
अब आरटीपीसीआर
अब यह कहा जा रहा है कि ये Second Wave के साथ जो कोरोना वायरस है वो म्यूटेंट हो गया है, उसके स्ट्रक्चर में बदलाव आ गए हैं, तो ये बदलाव किस तरीके से आते हैं और इन बदलाव के साथ क्या असर पड़ता है? क्या हर वायरस के साथ ऐसा होता है?
हाँ, ये म्यूटेशन जो है वो हर वायरस के साथ होता है। आरएनए वायरसेस जो है वो खासकर के बहुत म्यूटेशन करते हैं। अगर हम एचआईवी वायरस को देखें तो उसमें इतना म्यूटेशन है कि अगर एक आदमी का सैंपल हम एक ही समय पे दो जगह से लें, सपोजिंग एक हाथ से और दूसरे हाथ से अगर हम ब्लड सैंपल लेके टेस्ट करें तो उसमें भी अलग-अलग म्यूटेंट्स आएंगे, वो भी आरएनए वायरस है। तो आरएनए वायरस में जो ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन होता है वो बहुत एरर प्रोन होता है और इसलिए म्यूटेशंस बहुत होते हैं और इसीलिए इन वायरसेस के वैक्सीन बनाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है।
जी मैम, सोशल मीडिया पर बहुत तरीके की भ्रांतियां फैल रही हैं, यहां तक कहा जा रहा है कुछ रिपोर्ट्स का हवाला देकर कि इस वायरस के जरिए डीएनए को भी बदला जा रहा है, इंसानों के डीएनए पर असर पड़ रहा है।
जैसे एचआईवी का तो आज
क्या यह मुमकिन है कि एक आरएनए का वायरस डीएनए को बदल दे?
नहीं, नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं है। ये बहुत शुरू में ये भ्रांति थी जब ये फाइजर का और मॉडर्ना का आया था। ये मैसेंजर आरएनएज हैं, ये मैसेंजर आरएनएज आपके न्यूक्लियस में एंटर नहीं होते हैं, ये बाहर ही रहते हैं।
जी।
केवल ये बाहर इनका कोडिंग डिकोडिंग होके जो भी प्रोटीन्स बनानी होती हैं उनको वो बना के और फिर ये फिनिश ऑफ हो जाते हैं। They do not enter the nucleus of the cell.
ji.
इसलिए डीएनए चेंजेस होने का कोई कारण है नहीं।
ठीक है मैम, एक और सवाल जो लोगों के जहन में है वो ये कह रहे हैं कि जिनको कोरोना हो चुका है उनके शरीर में तो वैसे ही एंटीबॉडी क्रिएट हो चुकी हैं, तो वो वैक्सीन क्यों लगवाएं जबकि वैक्सीन खुद में डेड वायरस होता है?
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, ये ए, कोरोना का जो एक अलग ही कैरेक्टर है, हर वायरस का एक अलग कैरेक्टर होता है इम्यूनिटी पैदा करने का। सारे वायरसेस सब्जेक्टिव होते हैं। कोई वायरस एक बार इन्फेक्शन के बाद लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी दे देता है, कोई होते हैं जो कि पाँच साल या दस साल के लिए इम्यूनिटी देते हैं। जैसे हेपेटाइटिस बी है, उसका हमें एक देखना पड़ता है कितना टाइटर है एंटीबॉडी का ब्लड में, पाँच साल बाद फिर अपन वापस लगवा सकते हैं।
जी।
ऐसे स्वाइन फ्लू का जो वैक्सीन है वो एक एक साल में लगाना पड़ता है। कोरोना में ये हुआ है कि जो एंटीबॉडी टेस्ट हुए हैं इसके कि इम्यूनिटी कितनी है, वो जनरली जो लोग इन्फेक्ट हुए उनके तीन से आठ महीने में वो एंटीबॉडीज़ कम हो गए, इतने नहीं रहे कि जिससे उनको बचाव मिल सके, अगर हम केवल एंटीबॉडीज़ की बात करें तो।
जी।
और हमने फिर ये भी देखा कि जो लोग एक बार इन्फेक्ट हो गए थे वो दोबारा भी इन्फेक्ट हुए, तो इसलिए वैक्सीन से जो लोग ऑलरेडी इन्फेक्टेड थे उनको वैक्सीन लगाने से एक बूस्टर डोज का काम करा है।
जी।
हम लोगों ने स्टडी करी है ऐसी जिसमें ये देखा कि जो लोग इन्फेक्टेड थे और फिर वैक्सीन लगाई उनको एक डोज के बाद ही इतने एंटीबॉडीज़ बन गए जितने कि वैसे दो डोज के 14 डेज बाद बनते, तो उनको उतने दिन का फ़ायदा भी मिल गया।
जी।
और ये टाइम बाउंड एक्टिविटी है, टाइम बाउंड स्टडी है। अब साल भर में क्या होगा इनका एंटीबॉडीज़ का, ये तो साल भर बाद ही पता चल पाएगा।
जी।
इस तरह की स्टडीज़ हम लोग कर रहे हैं जिसमें साल भर तक देखेंगे कि ये कब तक इम्यूनिटी रहेगी।
मैम, कुछ दावे इस तरीके के भी किए गए हैं कि जिनको कोरोना नहीं हुआ और जो इस वक्त वैक्सीन लगवा रहे हैं और जिनको दोनों डोज लग चुकी है उनको भी एक साल या सवा साल के बाद बूस्टर डोज की जरूरत पड़ेगी, क्या ये मुमकिन है?
हम्म हम्म हाँ हाँ, ये बिल्कुल मुमकिन है। स्वाइन फ्लू का हम देख ही रहे हैं कि हर साल एक नया वैक्सीन आता है। म्यूटेशंस, ये भी आरएनए वायरस है कोरोना, इसमें भी म्यूटेशंस होंगे। हो सकता है कि बिल्कुल वैक्सीन में भी थोड़े चेंजेस करने पड़े और हो सकता है इसी वैक्सीन से काम चलता रहे। पर डेफिनेटली अभी जो हमारे पास आंकड़े हैं या डेटा है वो एक सवा साल का ही है और वैक्सीन तो तब बनी भी नहीं थी। जो वैक्सीन्स बनी थी और टेस्ट हुई थी, जैसे अगर हम जॉनसन जॉनसन की बात करें, वो ऑटम में 2020 के ऑटम में वो हुआ था और ब्राज़ील में या वहाँ अफ्रीकन सब कॉन्टिनेंट में टेस्ट उसकी वो हुई थी टेस्टिंग, तो उस टाइम पे वहाँ पे अलग ही वेरिएंट था।
जी।
तो इसलिए हर वैक्सीन, जैसे ये मॉडर्ना है, फाइज़र है, ये सारे वहाँ पे हुए, यूएस में हुए, तो वहाँ पे जो स्ट्रेन थी उसके अगेंस्ट वो 90-95% तक ठीक थे, वर्क कर सकते थे, एंटीबॉडीज उसको इम्यूनिटी दे सकते।
ठीक है, ठीक है मैम। मैम डॉक्टर नित्या हमारे साथ जुड़ी हैं जिनसे हम कोरोना को लेकर बात कर रहे हैं, क्योंकि वो माइक्रोबायोलॉजिकल डिपार्टमेंट से जुड़ी रही हैं, एचओडी रही हैं, इसलिए बेहतर तरीके से बता पा रही हैं। नित्या जी, ये और बताइए कि सपोज कीजिए किसी पर कोरोना का अटैक हुआ तो क्या वेक्टर वेक्टर बॉडी के अंदर, शरीर को अगर एक वेक्टर मान ले तो क्या उसके अंदर जाकर मल्टीप्लाई करता है वायरस?
हम्म। आप वेक्टर के लिए कह रहे हैं या शरीर में प्रवेश करने के बाद तो वायरस मल्टीप्लाई करता ही है, पर वेक्टर में मल्टीप्लाई नहीं करता है।
जी। ठीक है मैम। और इस वायरस की अगर बात की जाए तो पहले ही कहा जा रहा था कि ड्रॉपलेट के थ्रू ये फैलता है मैम।
वेक्टर हम वैक्सीन के कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं।
जी ठीक है, इसके बारे में कहा जा रहा था कि ये ड्रॉपलेट के थ्रू फैल रहा है। अब ये भी सामने आ रहा है कि शायद एयर टू एयर भी ये ट्रेवल कर रहा है।
कि
क्या इसको लेकर कोई रिसर्च हुई है मैम?
जो भी हाँ, इसके ऊपर रिसर्च हुई है और लैंसेट में ये पब्लिश भी हुआ है कि ये थ्रू एयर होता है। सारे एयरबॉर्न वायरसेस वो बाय एयर होते हैं। कुछ हैवी वायरसेस होते हैं जो ड्रॉपलेट होके और नीचे थोड़ी देर में बैठ जाते हैं, बट कुछ होते हैं हल्के जो कि हवा में ही तैरते रहते हैं, जिसको हम ड्रॉपलेट इन्फेक्शन कहते हैं।
जी
तो ऐसा ही कोरोना के लिए भी है कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन भी है और आ, मतलब ये पहले जो हम कह रहे थे कि ये नीचे बैठ जाता है क्योंकि ये बड़ा वायरस है, इसका साइज़ थोड़ा 160 नैनोमीटर तक होता है, तो इसलिए ये बैठ भी सकता है।
जी।
इसका मतलब कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा कि वो, क्योंकि एयरबॉर्न है, एयरबॉर्न होने से तो हमें सारी एहतियात लेनी पड़ेगी, ऑल प्रिकॉशंस जो हैं, जो कि क्योंकि सांस लेना एक नॉर्मल चीज़ है, तो एक तो हमें मास्क लगाना पड़ेगा।
जी बिल्कुल मैम, वो तो एहतियात बरतनी पड़ेगी।
मास्क लगाने का मतलब नाक
एक और कंफ्यूजन, क्योंकि मेरे पास वक्त की थोड़ी कमी है और आपने अपना महत्वपूर्ण वक्त दिया, इसलिए मैं उस कंफ्यूजन को भी दूर करना चाहता हूं। और कंफ्यूजन दरअसल ये कि मैम वायरस के लिए कहा जाता है कि वो जब तक बॉडी में नहीं जाता तब तक वो डेड रहता है। तो अगर वायरस डेड है एटमॉस्फेयर के अंदर, तो यो, ये क्यों कहा जा रहा है कि वो तीन चार घंटे सिर्फ एयर में रहेगा, उसके बाद वो खत्म हो जाएगा? जो पहले से डेड है वो खत्म कैसे हो सकता है?
नहीं, डेड का मतलब ये होता है अपन लिविंग थिंग को कैसे डिस्क्राइब करते हैं कि जो की चीज़ मल्टीप्लाई कर सके।
जी
एयर में वो मल्टीप्लाई नहीं कर सकता वायरस, क्योंकि वायरस के अंदर वो मल्टीप्लाई करने की सारी मशीनरी नहीं है। वो जब अपने अंदर जाता है, अपनी सेल के अंदर एंटर करता है और सेल के जो भी सिस्टम है उसको यूज़ करता है मल्टीप्लाई करने के लिए, इसलिए हम कहते हैं कि वो बाहर जो है वो मल्टीप्लाई नहीं कर सकता, इसलिए डेड कह सकते हैं।
जी
हम लोग साइंटिफिकली उसको डेड नहीं कहते हैं।
ठीक है मैम, साइंटिफिकली उसको इनएक्टिव कह सकते हैं बाहर।
ये के वायरस होते हैं, हाँ, इनएक्टिव कह सकते हैं, हम डेड नहीं कहते उसको।
मैम बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, वक्त निकालकर हमें समझाने के लिए कि ये वायरस किस तरीके से मल्टीप्लाई करता है और किस तरीके से आपकी बॉडी का इस्तेमाल करके खुद की तादाद तो बढ़ाता है, लेकिन आपकी जिंदगी पर खतरा पैदा कर देता है।